आज मैं आपको POLLINATION और POLLINATION के टाइप्स, एजेंट और डिफरेंस के बारे में बताऊंगा।
हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करते हैं POLLINATION टॉपिक की। तो POLLINATION टॉपिक जो है क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ में ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक थ्री मार्क्स से फोर मार्क्स में ये पूछा जाता है। वेरी शॉर्ट, शॉर्ट या लॉन्ग में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आज हम जानते हैं कि POLLINATION क्या होता है। तो जैसा कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, POLLINATION की डेफिनेशन लिखी हुई है। The transfer of pollen grain from anther to stigma of a flower is called pollination. POLLINATION होता क्या है? POLLINATION की यहाँ पर डेफिनेशन दी हुई है। POLLINATION क्या है? एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस में क्या होता है? ट्रांसफ़र होता है पॉलन ग्रेन्स का, और ये पॉलन ग्रेन ट्रांसफ़र होते हैं एंथर से स्टिग्मा तक। तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? POLLINATION कहते हैं। अगर इसकी डेफिनेशन कोई भी पूछता है तो आप बता सकते हैं pollination is a process in which, in which the transfer of pollen grain from anther to stigma of a flower is called pollination. तो ये POLLINATION की डेफिनेशन हो जाती है। अब हम बात करते हैं POLLINATION के टाइप्स की। तो POLLINATION के टाइप्स की लिए बात करें तो आप यहाँ पर देख रहे हैं POLLINATION के बेसिकली दो टाइप्स हैं। पहला सेल्फ POLLINATION, दूसरा क्रॉस POLLINATION। सेल्फ POLLINATION का मतलब होता है सेम फ्लावर और क्रॉस POLLINATION का मतलब होता है डिफरेंट फ्लावर की बात करी जा रही है। तो इस सेल्फ POLLINATION की अगर आपसे डेफिनेशन पूछी जाती है तो आप बता सकते हैं self pollination is a process in which the transfer of pollen grain from anther to stigma of a same flower, so it is called self pollination. And another is cross pollination. Cross pollination की अगर हम बात करते हैं, सेम डेफिनेशन रहेगी, सिर्फ आपको एक वर्ड चेंज करना है, वो लास्ट में वो डिफरेंट फ्लावर। तो इसकी डेफिनेशन हम लोग क्या लिखेंगे? Cross pollination is a pollination in which the transfer of pollen grain from anther to stigma of a different flower, so it is called cross pollination. अब हम बात करते हैं डायग्राम के थ्रू, मैं आपको बताता हूँ कैसे सेल्फ POLLINATION होगा और कहाँ से क्रॉस POLLINATION होगा। तो आप इस फिगर में आप देख रहे हैं, ये एक फ्लावर है, एक पेड़ है, पौधा है, और उसमें देखिए ये दो ब्रांच हैं, दोनों ब्रांचों पर क्या है, एक एक फ्लावर आया हुआ है। इस फ्लावर में आप देखिए सेल्फ POLLINATION क्या होता है। जब कोई फ्लावर है और फ्लावर अगर बाइसेक्सुअल है तो बाइसेक्सुअल फ्लावर में मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही जब एक ही फूल में पाए जाते हैं, एक ही फ्लावर में पाए जाते हैं, तो उसको हम लोग क्या कह देते हैं, बाइसेक्सुअल फ्लावर। तो यहाँ पर आप देख रखे हैं इस बाइसेक्सुअल फ्लावर में ये जो पार्ट है ये आपका फीमेल पार्ट है, ये आपका मेल पार्ट है जो रेड कलर का दिख रहा है, तो ये जो रेड कलर का जो पार्ट ये दिख रहा है ये मेल पार्ट है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंड्रोशियम। और इस वाले पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, गाइनीशियम। तो एंड्रोशियम के टिप पे ये क्या होते हैं, यहाँ पर एंथर पाए जाते हैं। तो ये एंथर जो हैं यहाँ से फीमेल पार्ट में अगर चले जाते हैं तो ये क्या कहलाता है, सेल्फ POLLINATION. यानी फ्लावर के अंदर मेल और फीमेल दोनों ही पार्ट हैं, तो मेल पार्ट के अंदर फीमेल पार्ट तक अगर पहुंच जाते हैं, ट्रांसफ़र हो जाते हैं, तो वो क्या प्रोसेस कहलाता है, सेल्फ POLLINATION कहलाता है। इसी को हम लोग ऑटोगैमी के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं। सेल्फ POLLINATION का अनदर नेम है एक तरह का ऑटोगैमी, सेम फ्लावर लिखा हुआ है, यानी एक ही फूल में पॉलन ग्रेन का ट्रांसफ़र एंथर से स्टिग्मा तक अगर हो रहा है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, सेल्फ POLLINATION कहेंगे या फिर ऑटोगैमी के नाम से जानते हैं। इसी में दूसरा टॉपिक एक आता है जेनेटोगैमी। जेनेटोगैमी क्या है, आप इसमें देख रहे हैं कि एक पौधा है, उसमें एक ब्रांच ये है जिसमें फ्लावर आया और एक दूसरी ब्रांच है जिसमें कि फ्लावर आया। अब यह जिनेटोगैमी में क्या होता है, दो डिफरेंट फ्लावर हैं पर क्या है, प्लांट सेम है, दो डिफरेंट फ्लावर हैं, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस पे हैं, तो क्या होगा, इसके मेल पार्ट जो है, इसके एंथर जो है इस वाले फीमेल पार्ट तक अगर ट्रांसफ़र होकर आ रहे हैं तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, जेनेटोगैमी कहेंगे। इसीलिए इसकी जिनेटोगैमी की definition different flower of the same plant. Plant same है बट फ्लावर क्या है, डिफरेंट है, और ये डिफरेंट फ्लावर क्या है, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस पे होंगे, तो इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, जिनेटोगैमी कहते हैं। नेक्स्ट है इसमें क्रॉस POLLINATION की बात करते हैं। क्रॉस POLLINATION का दूसरा नाम एक होता है xenogamy, flower from different plants of the same species. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं एक प्लांट ए है, एक प्लांट बी है, इसमें भी फ्लावर आए हैं, इसमें भी फ्लावर है। तो यहाँ पर क्या होगा, पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफ़र हो रहे हैं ए से और वो कहाँ आ रहे हैं, प्लांट बी के फीमेल पार्ट यानी स्टिग्मा तक। एंथर यहाँ से निकल कर ट्रांसफ़र होकर दूसरे प्लांट के स्टिग्मा तक आ रहे हैं। तो इस प्रोसेस को हम लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, क्रॉस POLLINATION बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, या फिर इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, जेनोगैमी भी बोल सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं एजेंट्स की, कौन-कौन से एजेंट हैं, क्योंकि ये POLLINATION प्रोसेस के लिए एजेंट बहुत ज़रूरी हैं। और ये एजेंट दो तरह के होते हैं, एक बायोटिक और एक एबायोटिक। तो एबायोटिक जो एजेंसीज हैं इसमें क्या होता है, नॉन लिविंग एजेंट, इसमें नॉन लिविंग एजेंट्स आते हैं। तो नॉन लिविंग एजेंट कौन-कौन से हो जाएंगे? विंड और वाटर। अब आपको ये समझना है कि POLLINATION तो आपको समझ में आ गया। POLLINATION की डेफिनेशन है the transfer of pollen grain from anther to stigma of a flower is called POLLINATION। अब POLLINATION तो होगा और किस एजेंट की वजह से होगा तो वो आपको यहाँ पर याद रखना है। अगर ट्रांसफ़र हो रहा है पॉलन ग्रेन का एंथर से स्टिग्मा की तरफ और उसमें विंड अगर हेल्प कर रही है तो उस, तो हम उसको क्या बोलेंगे, उस एजेंट को एनीमोफेली कहेंगे। वाटर के थ्रू पॉलन ग्रेन ट्रांसफ़र हो रहे हैं एंथर टू स्टिग्मा की तरफ तो वो हाइड्रोफेली कहा जाएगा। इसी का दूसरा पार्ट है बायोटिक एजेंसीज। बायोटिक में क्या होता है, लिविंग एजेंट्स आते हैं। तो बायोटिक में क्या हो जाएगा, हमारे लिविंग एजेंट्स आ जाएंगे। और लिविंग एजेंट कौन-कौन से हो जाएंगे, इंसेक्ट। अगर पॉलन ग्रेन ट्रांसफ़र हो रहा है एंथर टू स्टिग्मा की तरफ, इंसेक्ट उसमें हेल्प कर रहा है, इंसेक्ट की वजह से पॉलन ग्रेन अगर ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो वो एंटीमोफेली कहा जाएगा। बर्ड्स की वजह से हो रहा है तो ओरेंथोफेली कहा जाएगा। बैट के थ्रू हो रहा है तो कायरोपेट्रोफेली कहा जाएगा। और स्नेल्स के थ्रू हो रहा है तो उसको हम लोग मेलिकोफेली बोलेंगे। तो ये क्या थे हमारे एजेंट्स थे। उसके बाद हम बात करते हैं सेल्फ POLLINATION और क्रॉस POLLINATION के डिफरेंस की। ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, अ, डिफरेंस। तो हम बात करते हैं सेल्फ POLLINATION और क्रॉस POLLINATION। सेल्फ POLLINATION में क्या होता है, पॉलिनेटिंग एजेंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। बट क्रॉस POLLINATION में क्या होता है, पॉलिनेटिंग एजेंट यानी इन एजेंटों की ज़रूरत पड़ती है, पर इन एजेंटों की ज़रूरत सेल्फ POLLINATION में नहीं पड़ती है। क्यों नहीं पड़ती है? क्योंकि सेल्फ POLLINATION जो होता है सेम फ्लावर में हो जाता है और मेल और फीमेल पार्ट जो होते हैं वो पास-पास होते हैं, तो वहाँ पर एजेंट की नीड नहीं होती है। दूसरा पॉइंट, जब बाइसेक्सुअल फ्लावर है और बाइसेक्सुअल फ्लावर में मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही पाए जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, दोनों मेल और फीमेल पार्ट क्या होंगे, सेम टाइम पर मैच्योर होंगे। तो इसलिए कहा गया both anthers and stigma mature at the same time. तो सेल्फ POLLINATION में मेल पार्ट यानी एंथर और फीमेल पार्ट यानी स्टिग्मा दोनों ही सेम टाइम पर मैच्योर होते हैं। पर क्रॉस POLLINATION में ऐसा नहीं होता है। क्रॉस POLLINATION में क्या होता है, वो दो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स के बीच में क्रॉसिंग होती है, इसलिए ज़रूरी नहीं है कि दोनों प्लांट में मेल पार्ट फीमेल पार्ट एक साथ डेवलप हो। तो इसमें क्रॉस POLLINATION में क्या होता है, एंथर और स्टिग्मा मैच्योर तो होते हैं पर इनका टाइम क्या होता है, डिफरेंट होता है। थर्ड पॉइंट की बात करते हैं, सेल्फ POLLINATION जो होता है वो बाइसेक्सुअली ज़्यादातर प्लांट में पाया जाता है, पर क्रॉस POLLINATION जो होता है वो बाइसेक्सुअल फ्लावर और यूनिसेक्सुअल फ्लावर में भी पाया जाता है। फोर्थ पॉइंट है variation is not found. Self pollination में क्या होता है, वेरिएशन नहीं अच्छा आ पाता है, यानी अच्छी वैरायटी के सीड जो हैं वो डेवलप नहीं हो पाते हैं। पर क्रॉस POLLINATION में क्या होता है, वेरिएशन पाया जाता है और वेरिएशन आने की वजह से क्या होता है, उसमें सीड की क्वालिटी अच्छी हो जाती है, यानी वैरायटीज यानी जो है और भी अच्छी हो जाती है। फिफ्थ पॉइंट की बात करते हैं, transfer of pollen grain from anther to stigma of a same flower. अगर सेम फ्लावर में एंथर जो है ट्रांसफ़र होकर, अम, कहाँ जा रहे हैं, फीमेल पार्ट की तरफ जा रहे हैं, यानी क्या कहा जा रहा है, पॉलन ग्रेन का अगर ट्रांसफ़र एंथर से स्टिग्मा की ओर हो रहा है तो वो कहलाएगा सेम फ्लावर में अगर हो रहा है तो सेल्फ POLLINATION, और डिफरेंट फ्लावर में हो रहा है, डिफरेंट प्लांट में हो रहा है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, क्रॉस POLLINATION कहेंगे। अब हम बात करते हैं एजेंट की। एजेंट की बात कर चुके हैं, अब हम बात करते हैं एडवांटेजेस की। तो एडवांटेजेस क्या होती हैं सेल्फ POLLINATION की? सेल्फ POLLINATION की एडवांटेजेस ये हैं कि पॉलन ग्रेन जो होते हैं वो वेस्ट नहीं होते हैं, क्योंकि पास-पास, अ, मेल और फीमेल पार्ट होते हैं, बाइसेक्सुअली प्लांट में सेल्फ POLLINATION होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, पॉलन ग्रेन वेस्ट नहीं होते हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि सेल्फ POLLINATION में हमको कलर, सेंट और नेक्टर की ज़रूरत नहीं होती है POLLINATION के लिए। और इसकी डिसएडवांटेजेस की बात करें तो प्रोजेनी बिकम्स वीक, यानी डिसएडवांटेज ये है कि इनकी प्रोजेनी यानी जीन्स जो होते हैं, आने वाली जो जनरेशन जो होती है वो वीक होती चली जाती है, तो ये अच्छी क्वालिटी के जो सीड जो हैं फ्यूचर में डेवलप नहीं हो पाते हैं। दूसरा पॉइंट है seed are light and small. तो डिसएडवांटेज ये है सेल्फ POLLINATION की, इसमें जो भी सीड यानी बीज जो बनते हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं और बहुत ज़्यादा हल्के होते हैं। अब हम बात करते हैं एडवांटेजेस ऑफ क्रॉस POLLINATION की। Seed are disease resistant varieties. Cross pollination में जो भी सीड बनते हैं वो डिजीज़ रेजिस्टेंट होते हैं, यानी ऐसे सीड बनते हैं जो बहुत जल्दी बीमार नहीं होते हैं, यानी अच्छे और स्वस्थ यानी हेल्दी सीड डेवलप होते हैं। दूसरा पॉइंट है germinating capacity of seed is much better. जो भी सीड क्रॉस POLLINATION से डेवलप होते हैं तो उनकी क्वालिटी अच्छी होती है और वो फ्यूचर में बहुत ही अच्छे सीड बनते हैं जाकर, और इनके कैरेक्टर जो होते हैं बहुत ही यूज़फुल होते हैं कैरेक्टर जो कि जीन में अपेयर होते हैं। अब इनकी हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। तो डिसएडवांटेज ये है कि पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं वो वेस्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि प्लांट अलग-अलग होते हैं तो काफ़ी डिस्टेंस होने की वजह से पॉलन ग्रेन का वेस्ट यहाँ पर ज़्यादा होता है क्रॉस POLLINATION में। लास्ट पॉइंट है attracting agent are required. Cross pollination में पॉलिनेटिंग एजेंट की नीड बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि प्लांट बहुत दूर-दूर होते हैं और इस वजह से ये एजेंट जो हैं पॉलिनेटिंग एजेंट POLLINATION में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। Thank you.